हेलो गाइज़ ये देखिए मैंने बनाई है पहली गुजिया, पहली बार देखते हैं <laughs> कैसी बनी है, इसके बन गए हैं पकौड़े। ये भी देखिए गाइस बिल्कुल बढ़िया बनी है गुजिया, ये <laughs> पहली गुजिया देखिए बिल्कुल परफेक्ट। ये made by rishi Prashar first gujiya और बिल्कुल परफेक्ट। मैंने सोचा फट गई होगी गाइस, पर ये बनी है बहुत ही अच्छी गुजिया। में करो इसके ऊपर रख देंगे। और गाइस इसके बाद ये लेंगे हम मसाला, और ये थोड़ा सा कम लिया मैंने, थोड़ा मतलब
बस बस
स्वाद अनुसार।
बस ये ऐसे दबा नहीं ना इसको, नीचे वो नहीं हो जाएगा। बस बस ठीक है ठीक है, बस तेरा निकाल क्यों रहा है काफी, बस लगा अब इसको पानी।
चलो। और गाइस जी ऐसे हम गीली गीली उंगली लगाएँगे ऐसे एक साइड ऐसे बस।
हाँ।
और गाइस ऐसा करेंगे और इसको दबा देंगे और ये आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। और गाइस जी जो होता है बचा हुआ मैदा, इसको हम ऐसे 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 करके एकदम और ये निकाल देंगे। और गाइस इसके बाद हम इसको सांचे को ऐसे खोलेंगे और ये गुजिया आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। देखिए दूसरी gujiya rishi पराशर द्वारा बनाई गई और इसी के साथ उनका आंकड़ा दो पर पहुँचते हुए, और ये अभी मैच अभी जारी है। इसके बाद नेक्स्ट बनाने के लिए हम तैयार हैं। इसके बाद आप वीडियो देखते रहिए, देखना मैंने कितनी गुजिया बनाई और मेरा आंकड़ा गिनते रहे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। तब तक के लिए tata and bye bye.
Hello friends, welcome back, स्वागत है आप सभी का। और फ्रेंड्स देखिए आज हमारी फिर से बन रही है गुजिया, क्योंकि एक्चुअली जो हमने होली के समय में गुजिया बनाई थी उसका बहुत सारा मटेरियल जो था हमारा बच गया था, तो आज हम फिर से बना रहे हैं गुजिया। और आज तो देखिए ना साथ में गुजिया बनाने के लिए लगा हुआ है rishi भी। और देखिए फर्स्ट टाइम जो है वो आज ये रोटी बेल भी रहा है और गुजिया भी इसने ना सारी की सारी मेरे साथ भरी थी। तो जब ये रोटी बेलता था तो मैं उनको जो है भर लेती थी, और जब मैं रोटी बेलती थी तो फिर ये देखिए rishi वो कर रहा है। तो इस तरह से ना जब हम बच्चों को काम सिखाते रहते हैं तो वो भी इन कामों में इंटरेस्ट लेते हैं और धीरे-धीरे ये उनके रूटीन में शुमार हो जाता है। और वो आगे चल के भी ना फिर अपने अदर फैमिली मेम्बर्स की जो है ना हेल्प करने से कभी भी जो है उकर मुकर नहीं करते। तो चलिए रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ कि हम लोगों ने जो गुजिया है ना किस तरह से बनाई थी। तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया था पाँच चम्मच देसी घी की और उसमें सबसे पहले जो है मैंने थोड़ी सी मीठी सौंफ और छोटी इलायची का जो पाउडर था वो ऐड कर लिया था और उसके बाद आधा किलो के करीब करीब मैंने इसमें सूजी ले रखी है और इसे देखिए ना मैं अच्छे ढंग से भून लूँगी, वो अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हमें जो है इसका आ, कितनी आपको ब्राउन चाहिए कितनी नहीं चाहिए। तो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउनिश जो सूजी होती है वो बड़ी अच्छी लगती है। तो ये भून चुकी थी, उसके बाद फिर मैंने ऊपर से फिर से इसमें ऐड की है मीठी सौंफ एंड इलायची पाउडर। तो ये भी मैंने ग्राइंडर में अच्छी तरह से पीस लिया था और उसके बाद जो है इसके अंदर मैं मैं डाल दूँगी मेवे। तो यहाँ पे मैंने काजू, बादाम और अखरोट ये सारी चीज़ें पीस कर इसमें ऐड कर दी हैं। और मीठे के लिए देखिए मैंने ले रखा है यहाँ पर चीनी का बुरादा, यानी कि चीनी को मैंने पीस लिया है, ग्राइंडर में ही पीसा है, मार्केट से नहीं लेकर आए हैं। तो इसको मैं गरम गरम सूजी के अंदर ऐड कर लूँगी और ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और अच्छे से मिक्सअप हो जाएगी इसमें। तो बस इस तरह से इसको ऐड कर लिया। तो क्वांटिटी तो हमारी देखिए, क्वांटिटी मेरा आधा किलो सूजी थी, आधा किलो ही मैंने चीनी इसके अंदर ऐड की है। और अपने हिसाब से भी आप कम ज़्यादा इसमें ले सकते हैं, जितना मीठा आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग भी। और उसके बाद ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है किशमिश, तो इनको मैंने धो कर रख लिया था और उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर लिया है। और ऊपर से इसमें ऐड किया है मैंने ग्रेटेड कोकोनट, तो इसको भी मैंने घर पर ही कद्दूकस से जो है ग्रेटेड कर लिया था। तो इसको भी मैंने इसमें अच्छी तरह से मिक्सअप कर लिया। और ये हमारी ड्राई स्टफिंग रेडी हो चुकी है, बट थोड़ा ज़्यादा ड्राई लग रही है तो इसके ऊपर मैं ऐड कर लूँगी यहाँ पर तीन से चार चम्मच देसी घी के और उसको भी अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी। तो चाहे तो आप मेल्ट करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर इस तरह से आप इसको ऐड करेंगे तो भी ये अच्छे तरह से मेल्ट हो जाएगा। तो मैंने इसको इस तरह से मेल्ट कर लिया है ताकि थोड़ा सा इसमें जो है जो ड्राइनेस है वो इसकी कम हो जाए। तो एक रेडी हो चुकी है मेरी स्टफिंग और ये स्टफिंग इसके लिए मैंने इसमें ऐड किया है एक गिलास दूध। अगर आपके पास मावा नहीं है और आप मावे स्टफिंग की तरह अगर स्टफिंग बनाना चाहते हैं तो उसमें आप कर दीजिएगा ऐड बिल्कुल एक गिलास दूध का, तो आपकी अच्छी सी स्टफिंग रेडी हो जाती है। और तो स्टफिंग हमारी रेडी होती है, जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी होती है तब तक हम रेडी कर लेते हैं इसका आटा। तो इसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ पे आधा केजी के करीब करीब मैदा और उसमें हाफ स्पून ऐड कर लिया है सॉल्ट की, नमक की और उसमें ऐड किया है ऑयल। चाहे आप तो रिफाइंड लाइन लीजिए चाहे घी डाल लीजिए, मैंने यहाँ पर ऐड किया है तिल का तेल और इसे अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेंगे। और मिक्सअप करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर जो है इसको हम गूंथना शुरू करेंगे, जिस तरह से हम आटा गूंथते हैं ना, बट इसको हमने ज़्यादा जो है लूज़ नहीं करना है, हार्ड ही रखना है। और जितना हम इसको अच्छी तरह से गूंदेंगे उतने ही हमारी सॉफ्ट सॉफ्ट गुजिया बनेगी। तो काफ़ी ज़ोर लगा लगा के इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से गूंद लेंगे और इस तरह से इसको चेक करते रहेंगे, ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए, हार्ड और ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा लूज़। तो इस तरह से ये रेडी हो चुका है हमारा आटा। और अब इसमें थोड़ा सा तेल लगाकर ऊपर से इसको रेस्ट पर हम छोड़ देंगे आधा घंटा के लिए। तो ये देखिए इस तरह से तेल इसमें लग चुका है और अब इसको कपड़े से ढककर और रेस्ट पर छोड़ देंगे आधा घंटे के लिए। तो ये हो चुका है आधा घंटा और अब हम बना लेंगे इसकी छोटी छोटी लोइयाँ और इस तरह फिर इसकी अब रोटी बेल कर रख लेंगे। और और जिस तरह से स्टार्टिंग में rishi गुजिया मेकर की हेल्प से गुजिया को स्टफिंग डाल के फिलअप कर रहा था और उनको बना रहा था, ठीक वैसे ही हम जो है इसको बनाने वाले हैं। और उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट देने के बाद हम इन्हें अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने के बाद हमारी रेडी हो जाएगी गुजिया। और फ्राई चाहे कोई भी चीज़ करनी हो उसे मीडियम फ्लेम के ऊपर ही हमें फ्राई करना चाहिए, तभी जो है अच्छी जो है वो फ्राई होती है, अंदर तक फ्राई हो जाती है, कहीं से कच्ची नहीं रहती। तो लीजिए हमारी झटपट से रेडी हो चुकी है गुजिया। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय टेक केयर।